तो यदि शिव या तंत्र की 10 महाविद्याएं जो हैं, उनमें सब में यदि आपको दक्षिणावर्ती होकर sadhana करनी है या वामंगी नहीं, आपको दक्षिणाचार से sadhana करनी है, फिर कहीं भी बैठकर कर सकते हैं। पर उसमें एक चीज कभी होनी बंद नहीं होगी, याद रखना, मन का भटकना। जितनी अच्छी जगह पर बैठकर sadhana करोगे, जितनी सुखमय जगह पर बैठकर sadhana करोगे, उतना अधिक जो है मन भटकेगा। जितना अधिक आप दुष्कर जगह पर जाकर sadhana करोगे, उतना अधिक मन लगेगा। ये मैं अनुभव से बोल रहा हूं, ऐसा मेरा अनुभव है। हो सकता है आपका कुछ और हो, परंतु मेरा ऐसा ही मानना है। ऐसा नहीं कि जब घर पर ध्यान करता था तो ध्यान नहीं लगता था, और मैं अधिकतर समय हेडफोन लगाकर ही ध्यान करता था ताकि बाहर का कोई साउंड ना आए। उसमें कई बार सिर्फ इंस्ट्रूमेंटल या कई बार सिर्फ कृष्णा दास के जय जगदम्बे या उसके चार उनके कोई सॉन्ग्स हैं, forgot the name of that person, कोई खान है उनके साथ सारंगी और Sultan Khan, yes thank you. So I just used to put that, एक घंटा वो चलते थे and you just meditate for an hour. उसके बाद दूसरा ट्रैक शुरू हो जाता था, you meditate, उसमें देवी माँ की कल्पना करते हुए आप फिर नीचे किचन में चाहे बर्तन निकल रहे हैं, जा रहे हैं, कोई आ रहा है जा रहा है, किसी का फ़ोन बज रहा है, कोई डिस्टर्बेंस नहीं। क्योंकि हम ये बहाना नहीं ना बना सकते कि हिमालय जाने का समय नहीं है इसलिए sadhana ही नहीं करूँगा। कुछ तो तैयारी करनी होगी। जब तक इस माध्यम को नहीं अपनाएंगे तब तक सिद्धि नहीं प्राप्त हो सकती। चाहे आप शक्तिपात करा लो, चाहे खुद पतित हो जाओ, कोई भी ढंग लगा लो, किसी प्रकार का भी पात करवा लो, होगा नहीं। एक अनुभव आ जाएगा छोटा सा, एक छोटी सी भ्रांति पैदा हो जाएगी, परंतु सिद्धि नहीं प्राप्त होगी। दक्षिणाचार से, दक्षिणाचार अर्थात जो कहा जाए तो सो कॉल्ड तथाकथित सात्विक मार्ग, उससे सिद्धि पुरुष तो प्राप्त कर ही नहीं सकता, बहुत ही मुश्किल है। स्त्री फिर भी कर सकती है।
क्योंकि स्त्री में प्रेम की एक भावना होती है। यदि वो प्रेम में है तो वो कहीं पर भी बैठकर जप में ध्यान लगा सकती है, पुरुष से ऐसा नहीं होता। इसलिए जब भगवान शिव का विवाह हुआ, जब कल भगवान एकदम भस्मा विभूत थे, ऐसे ही होकर गए थे वो तो विवाह में अपने नंदी को बोला, नंदी बेटा तुझे कभी नहीं छोड़ सकता, चल तू ही मेरी सवारी है। जबकि इतने गण थे, घोड़े गाड़ियां थी, सब कुछ थी, परंतु शिव ना केवल कि भोले हैं, किसी का परित्याग नहीं करते। यदि मां सती का किसी समय किया तो एक अंतराल के बाद फिर अपना लिया। तो उन्होंने कहा चल नंदी तुझी पर चलूंगा। तो सबने कहा कि प्रभु आप ऐसे, अब गणों के लिए तो वही इतने सुंदर थे, उनको तो अपने शिव भस्म लगी उसी में सुंदर लगते थे, जटाबंदी, उनको क्या लेने देना मुकुटधारी हैं या नहीं है। और दक्ष से उनकी शुरू से ही लगती थी थोड़ी सी। दक्ष, ये बात सत्य है, दक्ष जो था इतना अहंकारी था, उसकी किसी जमाई से नहीं बनती थी, क्योंकि दक्ष ने ही चंद्रमा को श्राप दिया था, जिसने उसकी 27 कन्याओं के साथ विवाह किया था। और उस श्राप के कारण चंद्रमा ने जाकर फिर भगवान शिव में ही आश्रय लिया। और भगवान शिव ने कहा कि चंद्रमा का जो रस है उसको मैं बचा कर रखूंगा, सोम, उससे उनका नाम पड़ा सोमनाथ। और भगवान शिव ने ही चंद्र को बोला चल घबरा मत, मेरे पास ही आ जा। तो दूज का चांद उन्होंने अपने जटाओं में रख लिया, इससे उनका नाम पड़ा चंद्रशेखर। तो भगवान किसी को छोड़ते नहीं, जो कमजोर है उसके पास रहते हैं। विष्णु भगवान का सिस्टम थोड़ा अलग है, वो यूजुअली अमीर लोगों के पास जाते हैं। यदि एक आधा शबरी के पास चले भी गए तो अपने काम से गए थे। तो विष्णु भगवान कहते हैं कि मेरी सृष्टि जो है, यदि इसमें आप अपना आजीविका भी नहीं चला सके तो मैं आपके पास आके क्या करूंगा। इतना आप अपना कर लो पहले, फिर मुझे याद करना। ऐसा भगवान विष्णु का मत है। भगवान शिव भोलेनाथ है, जिसने बुलाया आ जाता हूँ भैया। उनकी पूजा भी बहुत सरल है शिवलिंग के ऊपर। कल हम ओम के बारे में बता रहे थे, अ उ म। अगर अ देखा जाए तो सबसे कम समय की ध्वनि है ओम में। उ जो है वो सबसे अधिक जाती है, क्योंकि वो विष्णु की है। स्थिति जो है सृष्टि, उसमें मनुष्य का अधिकतर जीवन बीतता है। और संहार उतना लघु नहीं है जितना अ। म जो है लंबे अंतराल के लिए खिंचता है कि मनुष्य का संहार जो है एक अवस्था के आने के बाद शुरू हो जाता है। हर मनुष्य अपनी मौत की ओर बढ़ रहा है।
हर मनुष्य का एक ही सत्य है कि वो मृत्यु की ओर जा रहा है। <clears throat> तो भगवान शिव भस्म लगाकर बोले नंदी को, चलो इसी तुम ही पर चलेंगे नंदी, तुम बढ़िया सुंदर दिख रहे हो आज। और वहां पर जब देखा सबने कि ये कौन आ रहा है, तो वो वीरिणी जो थी रानी, वो भीतर भागी। उन्होंने कहा ये तो बड़ी समस्या हो गई, ये तुमने सिलेक्ट किया है। उधर देखो देवी देवता चले आ रहे हैं, विष्णु का कितना सुंदर रथ है, उनके पास चले जाते, कुछ ऐसा सोच लेते। उन्होंने माँ कैसी बातें कर रहे, मुझे तो केवल शिव ही प्रिय हैं, शिव के लिए ही मैंने तप किया है, कैसे क्यों ना दिखें, ये तुम नहीं जानती, त्रिलोकी हैं, मुझे शिव के पास ही जाना है। तो शिव ने कभी भी सजने की कोशिश नहीं की, क्योंकि जो सुंदर होता है ना, उसको सजने की आवश्यकता नहीं होती। जो सुंदर नहीं है उसको करना पड़ता है सारा यत्न। और सुंदरता हमारे कर्मों से होती है। तो भगवान शिव का तो स्पॉटलेस निरंजन रिकॉर्ड था, ट्रैक रिकॉर्ड। कभी उन्होंने कोई गड़बड़ की ही नहीं, किसी के साथ छल नहीं किया। जब देवताओं को मुश्किल काम होता था, भोलेनाथ के पास जाते थे, थोड़ी स्तुति करते थे, प्रभु प्लीज़। वो बेचारे हलाहल भी पी गए, सबके साथ लड़ भी पड़े, जालंधर राक्षस के पास भी चल दिए, बड़ी आसानी से मान जाते थे। <clears throat> क्योंकि जंगल में रहते थे, कैलाश में रहते थे, अपनी एक स्थान पर रहते थे। <clears throat> तो जो ऊर्जा होती है, आपसे पूर्व जो साधक हुए हैं, उस ऊर्जा का बहुत महत्व होता है। यदि वास्तव में मनुष्य सिद्धि के लिए सीरियस है, चाहिए उसको, तो याद रखना, आश्रमों में बैठकर नहीं मिलती, घरों में बैठकर नहीं मिलती। प्रोबेबिलिटी बहुत कम है, मेरे कहने का अर्थ ये है, बहुत ही कम। वो आपको प्राप्त होगी जहां पर उसकी प्राप्ति का स्थान है। चीज जहां पर खोई होती है वहीं पर जाना होता है उसको ढूंढने के लिए। तो जहां पर वो खोई है वहीं से ढूंढ मिलेगी। ठीक उसी प्रकार जहां पर विद्याएं लुप्त हुई हैं वहीं से जाकर उनको लाना होगा। और वो लुप्त इन शहरों में नहीं हुई हैं, इन शहरों में तो वो उपयुक्त हुई हैं, उनका प्रयोग हुआ है, बल्कि दुरुपयोग हुआ है। लुप्त हुई हैं वो वहीं पर जहां पर से वो जागृत की गई थी। क्यों? क्योंकि हर चीज अपने स्रोत में वापस चली जाती है। ये शाश्वत सत्य है जो निर्विवाद है। जो चीज जहां से आई है ले देकर वहीं पर वापस जाएगी।
अगर सिद्धि नहीं चाहिए तो एक दूसरा मार्ग है जो कि अपने आप में बहुत सुखदाई है। हमने आपको ये छोटी सी बात बताई थी, हमारे पास एक संत आए रुद्रनाथ में, और बड़ी सुंदर उनकी जटाएं, बड़ा सुंदर स्वरूप, और उन्होंने कहा बस महाराज जी आपके बारे में बहुत सुना तो इसलिए बड़ी दूर से चल के केवल आपसे मिलने आया हूँ। और वो 5 मिनट बैठे, 10 मिनट, फिर उसके बाद चले गए, क्योंकि वो ऐसे समय पहुंचे कि मुझे जप में बैठना था अपने। और उन्होंने कहा देखिए महाराज जी आपसे सच्ची बात बताते हैं, आप, वो श्वेत वस्त्र में थे, उन्होंने कहा आप सन्यासी हैं, sadhana तो मुझसे होती नहीं। उन्होंने कहा जब ध्यान लगा के मैंने देखा मुझसे होता नहीं। उनमें और अधिकतर लोगों में बस इतना ही अंतर है, उन्होंने सच बोल दिया, बाकी सच छुपा लेते हैं। बोले देखो स्वामी, उन्होंने बोला महाराज जी sadhana तो मुझसे होती नहीं और इसलिए मैं थोड़ा समाज का कार्य करता हूँ। मेरा एक मंदिर है, वो कुछ कुछ कभी लंगर कर दिया, कुछ ऐसा काम कर दिया, क्योंकि जब ध्यान मुझसे नहीं होता। पर मेरे मन में एक सदा एक विश्वास है जो कभी भी एक क्षण के लिए भी इधर का उधर नहीं हुआ। वो ये विश्वास है कि राम है और मेरे लिए वो पर्याप्त है। उनका राम मंदिर था और उसमें हनुमान जी का विग्रह था कि ईश्वर है और मेरे लिए वो पूर्णतः पर्याप्त है, उसके अधिक मुझे कुछ चाहिए नहीं, उसके अधिक मुझे कुछ सोचना नहीं है। भगवान है, काम खत्म। क्यों उनको कष्ट दूं, मुझे ये सिद्धि दो या मेरे सामने प्रकट हो, मैं उनको इतना कष्ट भी नहीं देना चाहता। वो जहां हैं अच्छे रहें, क्योंकि जहां मैं हूं उन्होंने मुझे अच्छा रखा हुआ है। तो ये एक दूसरा भाव है जो अपने आप में उतना ही पूर्ण है जितना कि पहले वाला है। सिद्धि के माध्यम से आप समाज का कल्याण अलग ढंग से करते हैं और सिद्धि अर्थात sadhana के माध्यम से, और सामाजिक कार्य के माध्यम से साधन जुटाकर भौतिक जगत का आप कल्याण दूसरे ढंग से करते हैं। दोनों ही प्रकार के कल्याण जो हैं समाज को चाहिए।